नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम jio phone में speed dial करना सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें jio phone की ज़रूरत होगी। तो इसमें मैं सबसे पहले कॉन्टैक्ट्स में जाऊंगा। तो कॉन्टैक्ट्स में जाते ही हम नीचे आ जाएंगे और किसी भी कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करके ऑप्शंस पर जाएंगे। ऑप्शंस पर जाते ही नीचे नीचे जाएंगे। अब यहाँ पर हमें सेटिंग्स मिल गया है, उसे ओपन करते ही हमें यहाँ पर थर्ड नंबर पर speed dial contacts option मिल जाता है, तो इसे ओपन कर लेंगे। अब यहाँ पर हम किसी भी नंबर को ऐड कर सकते हैं। Two three four five six seven इस पर हम speed dial लगा सकते हैं। तो मैं सबसे पहले दो नंबर पर ऐड पर क्लिक करूँगा और फिर यहाँ पर ये कॉन्टैक्ट जो है मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये सेकंड नंबर पर सक्सेसफुली सेव हो चुका है। अब थर्ड नंबर पर भी सिमिलरली मैं यहाँ पर मेरा खुद का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर लगा लेता हूँ और फोर्थ पर भी सिमिलरली मैं मेरी मौसी का कॉन्टैक्ट लगा लेता हूँ। तो अब ये सक्सेसफुली लग चुके हैं। फिफ्थ पर हम सिर्फ इमरजेंसी नंबर रख सकते हैं, वहाँ पर किसी का नंबर नहीं जाता है। तो ऐसे ही आप नाइन तक यहाँ पर वन से लेके नाइन तक सेट कर सकते हो। और अगर आप यहाँ पर वापस से क्लिक करेंगे तो रिमूव एंड रिप्लेस का ऑप्शन आएगा, जैसा कि मैंने यहाँ पर रिमूव कर दिया है कॉन्टैक्ट और वापस से वही सिलेक्ट कर लिया है। तो आप ऐसा भी कुछ कर सकते हो। अब सब क्लोज़ करने के बाद ये वर्क कर रहा है कि नहीं उसे चेक करेंगे। मैं जैसे कि टू दबा के रख रहा हूँ तो ये प्रॉपरली कॉल लग जा रही है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे ही वीडियो हम लाते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।